हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Jitendra M R study पर। दोस्तों, मैं हूं Jitendra Mr Yadav. आज हम लोग प्रतिशत चैप्टर का पार्ट टू देखेंगे। तो प्रतिशत चैप्टर का पार्ट वन हम करा दिए हैं, उसमें कुछ बेसिक चीज़ और कुछ क्वेश्चन कराए हैं, और आज भी कुछ बेसिक बातें यानी बेसिक थ्योरी भी होगा और उसके बाद कुछ क्वेश्चन भी होगा। तो ये पार्ट टू है। अगर आप पार्ट वन नहीं देखे हैं तो पार्ट वन पहले देखिए, उसके बाद पार्ट टू समझिएगा। तो अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन पर। जैसे यहाँ एक्स वाई का, एक्स वाई का कितना प्रतिशत है, ऐसा क्वेश्चन में आपको क्या करना है, एक्स जो है ना वाई का, तो इसके लिए क्या करना है, पहले एक्स को लिख देना है एक्स वाई का, जिसमें का लग जाए उसे नीचे लिखेंगे, जिसमें का लग जाए उसे नीचे लिखेंगे और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करेंगे। फिर से आप समझ लीजिए, एक्स वाई का तो एक्स लिख दिया, जिसमें का लग जाएगा उसे नीचे लिखेंगे, जिससे तुलना किया जाए या जिसमें का लग जाए उसे नीचे लिखेंगे और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर यही होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, नेक्स्ट नोट देख लेते हैं। उसका जो नोट है, नोट जिसके बारे में पूछा जाए उसे ऊपर लिखेंगे, जिसके बारे में पूछा जाए उसे ऊपर लिखेंगे, जिसमें का लग जाए या जिससे तुलना किया जाए उसे नीचे लिखेंगे, जिसमें का लग जाए उसे नीचे लिखेंगे और प्रतिशत के बदले में एक सौ से गुना करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तीन घंटे एक दिन का कितना प्रतिशत है? तीन घंटा एक दिन का, तो पहले तीन घंटा है तो तीन लिख लेंगे और जिसमें का लग गया है उसे नीचे लिखते हैं और जिसके बारे में पूछा जाए उसे ऊपर लिखते हैं और जिसमें का लग जाए या जिसे तुलना करना है उसे नीचे लिखते हैं। तो एक दिन, एक दिन को घंटा में अगर पहले कन्वर्ट करेंगे तो चौबीस घंटा होता है। तो क्या करेंगे, पहले चौबीस नीचे लिख देंगे चौबीस, तीन घंटा तीन घंटा एक दिन का, तो एक दिन में चौबीस घंटा दिन रात मिलाकर तो चौबीस लिख देंगे नीचे, और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना कर देंगे। ये तीन से आठ बार में चौबीस कर जाएगा, तीन अठी चौबीस, और एक सौ में अगर आठ से भाग देंगे तो ये आ जाएगा बारह पूर्णांक वन बाय टू प्रतिशत। आप ऐसे भी कर सकते हैं, एक सौ में आठ से अगर भाग दीजिएगा तो बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत या बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत होगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सौ ग्राम दो, एक सौ ग्राम दो किलोग्राम के कितने प्रतिशत के बराबर है? तो क्या करना है, पहले एक सौ ग्राम लिखना है। यहाँ ग्राम है और यहाँ किलोग्राम है, दोनों में बहुत अंतर है। जैसे एक के जी बराबर एक हजार ग्राम होता है। तो आपको क्या करना है, तो यहाँ दो किलोग्राम है तो एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम, तो दो किलोग्राम है तो दो हज़ार ग्राम हो जाएगा। तो दो हज़ार यहाँ नीचे लिखना है ग्राम, और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना। ऐसा हम लोग क्यों करते हैं, चूँकि यहाँ एक सौ ग्राम है और यहाँ दो किलोग्राम है, तो ग्राम है तो पहले ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ दो किलोग्राम, ऐसा नहीं कि दो लिख के काट देना है, गलत हो जाएगा। दो किलोग्राम है यानी दो हज़ार ग्राम है। अब क्या करना है, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया और एक जीरो से ये कट गया, तो दो पचे दस होता है, तो यहाँ पाँच, डैट इज पाँच प्रतिशत इस क्वेश्चन का आंसर होगा। यानी एक हज़ार ग्राम दो किलोग्राम के कितने प्रतिशत के बराबर है, तो पाँच प्रतिशत के बराबर है। नोट है, जो क्वेश्चन अभी हम लोग पीछे पढ़े हैं उसी का नोट है। ऊपर या नीचे समान मात्रक या अंश और हर में समान मात्रक होना चाहिए। यानी ऊपर ग्राम है तो नीचे भी ग्राम होना चाहिए, ऊपर पैसा है तो नीचे भी पैसा होना चाहिए। जैसे ऊपर में ग्राम है तो नीचे भी ग्राम होना चाहिए, और ऊपर अगर पैसा है तो नीचे भी पैसा होना चाहिए, समान मात्रक होना चाहिए, अंश और हर में समान मात्रक होना चाहिए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ए का वेतन बी के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है। जैसे मान लीजिए ऐस, ऐसा कुछ क्वेश्चन है, यहाँ ए लिखते हैं और यहाँ बी लिखते हैं। अब क्वेश्चन ए का वेतन बी के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है। मान लीजिए अगर बी एक सौ रुपया कमाता है तो इसका पचास प्रतिशत अधिक कमाता है ए, तो इसका एक सौ का पचास प्रतिशत डेट इज पचास होता है, पचास आ एक सौ, तो ये डेढ़ सौ कमाता है। ए का वेतन बी के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है, तो मान लीजिए हम माना कि बी जो है एक सौ रुपया कमाता है और ये ए जो है बी से पचास प्रतिशत अधिक कमाता है, तो एक सौ का पचास प्रतिशत पचास होता है और एक सौ पहले से, तो एक सौ प्लस पचास तो डेढ़ सौ हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, तो बताइए कि बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत कम है। तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत, ए यहाँ ए का मान जो है डेढ़ सौ है और बी का मान एक सौ है, तो कितना कम है, तो पचास कम है। एक सौ पचास से एक सौ पचास कम है, डेढ़ सौ में से अगर एक सौ घटाएंगे तो पचास आता है। उसके बाद तुलना यहाँ किससे किया गया है, तो ए से किया गया है। कितना कम है, तो पचास है। तुलना किया गया है ए से, तो यहाँ डेढ़ सौ है तो डेढ़ सौ लिखेंगे और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं। तो यहाँ देखिए तो एक जीरो से जीरो कट गया, पाँच एकम पाँच और पाँच तिया पंद्रह, यहाँ तीन हो गया। अगर एक सौ में तीन से भाग देंगे तो तैंतीस पॉइंट तीन प्रतिशत, यही आंसर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पचास पैसे पाँच रुपये के कितने प्रतिशत के बराबर है, तो आपको क्या करना है, पचास पैसा पाँच रुपये के, तो जिसे तुलना किया गया है उसे नीचे लिखेंगे और यहाँ पाँच रुपया है तो पाँच लिखे और प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना नहीं करना है, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब पहले इसको रुपया को पैसा में कन्वर्ट करते हैं। जैसे यहाँ पचास पैसा है तो पचास पैसा लिखे और पाँच रुपया, तो एक रुपया में एक सौ पैसा होता है, आप लोग जानते हैं एक रुपया में एक सौ पैसा होता है। तो यहाँ पाँच रुपया है तो पाँच गुना एक सौ तो पाँच सौ पैसा हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, प्रतिशत में बदलने के लिए एक सौ से गुना कर दिए हैं। अब क्या करना है, यहाँ एक जीरो से एक जीरो कट गया, पाँच एकम पाँच और पाँच दह पचास, तो दस पच्चीस पचास हो गया। उसके बाद अब एक जीरो से एक जीरो कट गया, डेट इज दस प्रतिशत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए यानी दस प्रतिशत हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग पार्ट थ्री में परसेंटेज का, तब तक के लिए धन्यवाद।